दिल्ली एयरपोर्ट पर हुए हादसे के बाद नगर विमानन मंत्री ने दिए जांच के आदेश, मृतक के परिजनों और घायलों को मिलेगा मुआवजा। तीन आईपीएस अफसरों के तबादले, तीन जिलों में बदले गए कप्तान, विकास कुमार एसपी बलरामपुर बनाए गए। विधानसभा उपचुनाव की तैयारी में एसपी अवधेश प्रसाद के बेटे को मिल सकता है टिकट। मऊ में समर वेकेशन के बाद खुले स्कूल, पांव पखार कर मुंह मीठा करवाकर बच्चों का किया गया स्वागत। झांसी में पानी की समस्या से लोग परेशान, घरों की नल में पानी नहीं, टैंकरों के सहारे हो रही सप्लाई। ओपी राजभर की अमित शाह से मुलाकात, अरविंद राजभर भी मुलाकात करने पहुंचे। सुधांशु त्रिवेदी का विपक्ष पर हमला, राज्यसभा में विपक्ष के हंगामे पर जवाब, कांग्रेस ने संविधान का मजाक बनाया। एसपी दफ्तर के बाहर लगे पोस्टर, पोस्टर में अखिलेश को बताया भावी पीएम, पोस्टर में लिखा सबके अखिलेश भावी पीएम। नीट पर विपक्ष का लोकसभा में हंगामा, नीट पर विपक्ष ने चर्चा की मांग की, हंगामे की वजह से लोकसभा स्थगित। बाबा बर्फानी के दर्शन के लिए पहला जत्था रवाना, कल से शुरू होंगे बाबा बर्फानी के दर्शन। संसद में हंगामे को लेकर कंगना रनौत ने विपक्ष पर साधा निशाना, कहा मनमानी कर रहा विपक्ष। यूपी में bjp काट सकती है अपने सौ विधायकों के टिकट, प्रदेश नेतृत्व को सौंपी गई समीक्षा की रिपोर्ट। रिहाई के बाद सबसे पहले माता पिता से मिले हेमंत सोरेन, बोले न्याय मिलने में बरसों लग रहे। चीन में शी जिनपिंग की कैबिनेट में रह चुके दो पूर्व रक्षा मंत्रियों पर चलेगा करप्शन का केस, दोनों को कम्युनिस्ट पार्टी से निकाला गया। इस बुलेटिन में बस इतना ही, बाकी खबरों के लिए बने रहें हमारे साथ।